Hi everyone, this is Tarun Khandagare. आज का जो पॉडकास्ट होने वाला है वो होने वाला है microsoft के Employee के साथ। हम जानेंगे कि एस डी वन से आप एस डी टू किस तरीके से बन सकते हो, क्या-क्या चीज़ें रिक्वायर्ड होती है कि आप एस डी वन से प्रमोट होकर एस डी टू बन जाओ। हम ये गुंजन से जानने वाले हैं। गुंजन अभी करेंटली microsoft में काम कर रही है और microsoft में वहाँ पे प्रमोशन मिला है उन्हें, वो एस डी वन से एस डी टू रोल पे वहाँ पे प्रमोट हुई है। तो वो एक बेहतर तरीके से आपको बता पाएंगी कि क्या-क्या स्किल्स रिक्वायर्ड होती है एस डी टू बनने के लिए। कोई भी करंट company में या फिर आप स्विच करके कोई दूसरी company में एस डी टू बनना चाहते हो तो क्या-क्या चीज़ें आपको पढ़ना पड़ेगा और क्या-क्या चीज़ें लर्निंग अपॉर्चुनिटी आपके लिए होती है, क्या-क्या चीज़ें रिक्वायर्ड मैंडेटरी है कि ये तो भैया करना ही पड़ेगा, उसके बाद ही मैं एस डी टू बन सकता हूँ। तो ये सब चीज़ों के बारे में हम प्रॉपर ये इस वीडियो में जानने वाले हैं। तो गुंजन आपको बेहतर तरीके से बता पा रही होगी कि क्या-क्या स्किल्स रिक्वायर्ड होती है एक एस डी टू रोल पे प्रमोट होने के लिए या एस डी टू रोल पे स्विच करने के लिए। तो चलिए करते हैं गुंजन से बात, और देरी ना लगाते हुए चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। हाय गुंजन, कैसे हो आप?
हाय Tarun, मैं अच्छी हूँ, आप कैसे हो?
I am also good. तो गुंजन यार, सबसे पहले आप हमें ये बताइए कि आपकी कॉलेज की जर्नी कैसे रही थी और microsoft तक आप कैसे पहुंचे?
सो I started, जैसे हर कोई स्टार्ट करता है अपने बीटेक टाइम में, I also started my DS DS Algo journey in that time only. तो हम लोग सेकेंड ईयर में आए एंड एवरी I think हर एक कॉलेज में सीनियर्स होते हैं जो हमें गाइड करते हैं कि डीएसएल को करना स्टार्ट कर दो, uh, अच्छी जॉब मिलेगी, अच्छा पैकेज मिलेगा।
हम्म।
So the same stuff stuffs happen to me also. तो हम मैंने अपना डीएसएल को का जर्नी स्टार्ट किया। अब क्या होता है जब आप क्वेश्चन सॉल्व करते हो तो ऐसा होता है आप स्टार्ट करते हो बट क्वेश्चन आपसे सॉल्व नहीं होते हैं।
राइट।
सो I started कि मैं सॉल्व करूं क्वेश्चंस, uh, वो स्किल डेवलप करूं जिससे मैं क्वेश्चन सॉल्व कर पाऊं। बट क्या हो रहा था कि स्टार्टिंग uh, स्टार्टिंग में मैं जब भी क्वेश्चन सॉल्व करती थी तो मुझसे सॉल्व नहीं होते थे। I also have to look in the solution. तो वो चीज एक थोड़ा सा ऐसा था कि कब मुझसे क्वेश्चन सॉल्व होंगे। सो, फिर मैंने अपने सीनियर्स को अप्रोच किया, पूछा, तो उन्होंने बोला कि have patience, होंगे होंगे। So there I started like कि I should not give up और ये सब चीजें नहीं, I should start working in this manner. Consistency रही थोड़ी सी। तो डीएसएल को मैं, मेरा I think fourth year तक मेरा डीएसएल को एक अच्छे लेवल पे था। And then I from college placement मेरी एक स्टार्टअप में हुई थी। वहां स्टार्टअप में I started working as an iOS developer. तो वहां पे, uh, वहां पे मैं अच्छे से काम करती थी, बट ऐसे नहीं था कि मैं साइड बाय साइड कुछ प्रिपेयर भी कर रही हूँ।
हम्म, राइट।
आफ्टर स्टार्टअप के बाद मुझे चांस मिला पेटीएम में जाने का एज एन आईओएस डेवलपर। तो जब मैं पेटीएम में गई वहां पे I met a few folks और वहां के कल्चर के अकॉर्डिंग कि अभी बहुत अपने आप को अपस्किल करना है, तो वहां से ये आया कि यार अच्छी company में काम करना है।
बिग कंपनी में जाना है। तो एक ड्रीम बन गया था कि microsoft में जाना है या गूगल में जाना है।
हम्म।
फिर उसके बाद वहां पे मैं ऐसे करती थी कि डेली का one hour I reserve for myself, कि जैसे शाम का टाइम होता है कि मुझे इस टाइम पे आधा घंटा डीएस करना है, आधा घंटा सिस्टम डिजाइन करना है। तो वहां पे जो मेरी जॉब के लिए रिक्वायरमेंट थी, जो भी आईओएस से रिलेटेड स्टफ था, वो भी मैं थोड़ी देर पढ़ती थी एंड डेली अपना आ, ये भी पढ़ती थी कि डीएसएल को, ताकि मैं उससे उसके साथ बिल्कुल कंसिस्टेंसी रहे मेरी कि आ, कैसे क्वेश्चंस के साथ मैं थोड़ा रहूं कि क्या क्वेश्चंस हैं, कैसे सॉल्व कर रहे हैं सारी चीजें। And finally I got into Microsoft.
Hmm, that's great. तो interview experience के बारे में आप थोड़ा सा शेयर कर सकते हो तो करिए कि interview experience आपका किस तरीके से रहा था और क्या लेवल था interview का और एस डी वन को किस तरीके से तैयारी करना चा, चाहिए।
So microsoft में जो I think major skills जो देखते हैं interview या फिर कोई भी जब आप microsoft में interview के लिए जा रहे हैं, then one is the problem solving skill. तो प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल में ये है कि आपको कोई भी प्रॉब्लम्स देंगे, आप उस प्रॉब्लम को सॉल्यूशन uh, निकाल पाते हो या नहीं निकाल पाते, that is one perspective. The second perspective comes कि आप उसको कैसे अप्रोच करते हो। आपको नहीं आता या आपने पहले सॉल्व नहीं किया तो आप एकदम से घबरा जाते हो कि ये क्वेश्चन क्या हो गया है, ये तो मैंने देखा ही नहीं ऐसा क्वेश्चन। या फिर you look towards कि आ, ये क्वेश्चन अच्छा नया है, be in present and try to solve the problem कि ठीक है मेरे पास इतने सारे स्किल्स हैं कि मैंने बहुत सारे क्वेश्चन सॉल्व किए हैं तो ये भी सॉल्व हो जाएगा।
राइट।
प्लस आस्किंग द क्वेश्चन कि क्या uh, कोई एज सिनेरियो तो नहीं है इससे रिलेटेड कि या फिर कोई और वर्स्ट के सिनेरियो है उसके बारे में सोचना। एंड क्या होता है ना, जब भी हम कोई प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं तो कभी भी ऐसे नहीं होता कि आपको एकदम से सॉल्यूशन पता हो। आपको हमेशा होता है कि इसमें ये सिनेरियो एडजस्ट करेगा या नहीं करेगा। So you should have this problem solving skills, one is this. So जो मेरे इंटरव्यूज वाले राउंड्स हुए थे उसमें मेरे फोर uh, राउंड्स हुए थे, जिसमें से थ्री राउंड्स में मेरे से डीएसएल के डीएसएल को रिथम्स वगैरह पूछा गया था एंड प्लस सिस्टम डिजाइन भी था कि एंड टू एंड आप कोई भी प्रॉब्लम आपको दी जाती है तो आप उसको कैसे सॉल्व करते हो।
हम्म। आपको क्या लगता है कि microsoft के लिए क्या जरूरी है? मतलब एक एस डी वन वहां पे interview देने आ रहा है तो आपके पर्सपेक्टिव से क्या जरूरी है उसको कि क्या मैंडेटरी चीजें होना चाहिए जो उसको आना ही चाहिए कि microsoft का interview क्रैक कर पाए?
I think one is the problem solving skill जो मैंने लास्ट क्वेश्चन में भी इतना एलोबरेट करके बताया, ये बहुत मैंडेटरी है। एंड सेकेंड थिंग कि आपके पास कोई भी प्रॉब्लम आती है तो उसको आप अप्रोच कैसे करते हो, राइट right, uh, like the right attitude to approach a problem rather than focusing on solution. You should know कि सबसे पहले हम बोलते हैं ना कि एक बार प्रॉब्लम क्लियर कर लो कि प्रॉब्लम एक्चुअली में क्या सोल्यूशन डिमांड कर रही है। So knowing the right problem, the right set of audience या right set of people for you building the solution, to know that is very important. And then आता है कि उसका सोल्यूशन निकालना, सोल्यूशन कैसे आप अप्रोच कर रहे हो, because that should be time efficient. Because आज अगर आप कोई भी चीज देखते हो, अगर आप एक ऐप ओपन करते हो, अगर वो कुछ सेकंड्स में लोड नहीं होती, then user never go back to that app. तो I think problem solving skill is the first thing, and second thing is the system design, जिसमें आपको बताता है कि एंड टू एंड आप किसी चीज को कैसे सॉल्व करते हो। अगर आप एंड टू एंड ऑनरशिप कैसे लेते हो, अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज कैसे लेते हो, नो मैटर how कि आपका ये काम नहीं था, आपका ये फीचर नहीं था, but still you are thinking end to end, तो ये क्वालिटी है। And the third thing is I think the right attitude.
Right. तो एक एस डी वन को ये भी डाउट होता है कि बहुत सारे स्टूडेंट एंड्रॉयड सीखते थे, कोई वेब डेवलपमेंट सीखते हैं, अलग अलग technology सीखते हैं, तो microsoft क्या ऐसा प्रीफर करती है कि ये technology का मुझे चाहिए है स्टूडेंट या अदर technology का चाहिए, तो students को बहुत डाउट होता है ये चीज़ पे। तो ये थोड़ा आप क्लियर करिए कि कौन सी technology क्या, या फिर डी एस एल्गो से ही हो जाएगा काम, क्या है?
तो टू बी ऑनेस्ट, microsoft में जाने से पहले I was an iOS developer. अब now I am working as a React engineer there. So ऐसा कुछ भी नहीं है कि कुछ लैंग्वेज स्पेसिफिक है, because what they focus on is कि आपको कोई प्रॉब्लम दी जाएगी तो आप सॉल्व कर लोगे या नहीं। If you solve that problem, क्योंकि अगर आपने भी देखा होगा, अगर आपने डीएसएल को सॉल्व किए होंगे क्वेश्चंस, आप सी प्लस प्लस में लिखो या जावा में लिखो, the thing is कि लॉजिक क्या लिख रहे हो आप। अगर वो लॉजिक इतना एफिशिएंट है कि आप टाइम कॉम्प्लेक्सिटी हैंडल कर पा रहे हो, स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी हैंडल कर पा रहे हो, then C plus plus Java doesn't matter. और लैंग्वेज तो I think आप बहुत इजीली सीख लेते हो, इतना डिफिकल्ट नहीं होता। जो प्रॉब्लम को अप्रोच करने का तरीका होता है, जो सॉल्व करने का तरीका होता है, that is what matters the most.
Hmm, right. सो अब हम बात करते हैं, आप एस डी वन microsoft में ज्वाइन हुए तो आपको क्या क्या डिफिकल्टीज वहाँ पे फेस करने को मिली, कि बहुत सारे फ्रेशर्स भी ज्वाइन होते हैं बड़ी कंपनीज में, तो वहाँ पे क्या क्या डिफिकल्टीज फेस करने को मिलती है और कैसे आपने उसको टैकल किया वो सब सिचुएशन को?
First of all I think Microsoft में जो सीनियर्स हैं they are very helping, and obviously आपको प्रॉब्लम होती है जब आप किसी भी कंपनी में जाते हो, because you see कि uh, वहाँ पे कल्चर कैसे है, फिर उसी कल्चर के अकॉर्डिंग आपको अडॉप्ट करना पड़ता है। तो microsoft में ट्रेनिंग्स होती हैं, they give you the mandatory trainings होती हैं, जिसके जिसमें आपको वो वैल्यूज, वो कल्चर आपको बिल्ड किया जाता है कि how you have to stay, how you have to respect others, कैसे आपको हेल्पफुल नेचर होता है जो वो कैसे आपको हेल्प करनी है लोगों की। सो so, uh, लाइक एज सच इतना डिफिकल्टी नहीं हुआ, but whenever you feel like कि ये काम नहीं हो रहा है या मुझे इसमें थोड़ी सी गाइडेंस चाहिए, तो there are always seniors in the team जो आपको गाइड करते हैं पूरा, और प्रॉपर यहाँ पे डॉक्यूमेंटेशन है हर चीज की। You go through that documentation, you get to know कि अच्छा ये चीज ऐसे ही करना है। सो एज सच डिफिकल्टी नहीं होती, बट अगर आप एज अ फ्रेशर हो एंड if you want, तो हमेशा आपके साथ एक ऑनबोर्डिंग बडी असाइन किया जाता है, तो वो आपको हेल्प करेगा in, in your initial days कि कहाँ पे डॉक्यूमेंट जाके फाइंड करने हैं या कहाँ पे आपको ये सारा स्टफ मिलेगा। तो they, they are very helpful, like Microsoft folks are very helpful.
Great. तो अब हम एक और चीज़ जानना चाहेंगे कि फ्रेशर्स डी एस एल को तो पढ़ के आते हैं और microsoft क्रैक भी कर लेते हैं, बट और कौन कौन सी मैंडेटरी स्किल्स है जो उन्हें आना चाहिए कोई भी एक प्रोडक्ट बेस्ड ज्वाइन करने से पहले? क्योंकि बहुत सारी चीज़ें ऐसी गेट होता है जो आपको खुद से आना चाहिए, ऐसी बहुत सारे टूल्स होते हैं, बहुत सारी फ्रेमवर्क्स होती है जो कंपनी काम करती है। तो आप क्या सजेस्ट करना चाहोगे इस बारे में?
Uh, I think, uh, हमेशा ही ऐसे होता है कि हमारी जो इंडस्ट्री है वो थोड़ी फा-, फास्ट पेस है, मतलब बहुत ज्यादा चेंजेस एकदम से हो जाते हैं, तो हमेशा हमें अपने आप को अपस्किल करते रहना चाहिए। This is one thing. And क्या होता है कि, अ, जैसे आपने पूछा कि कोई भी फ्रेमवर्क है या ये सब चीजें हैं, क्या कंपनीज पहले से एक्सपेक्ट करती हैं, तो अगर आपको कोई चीज आती है then that's a good thing, but अगर नहीं आती तो कंपनी ऐसा फोकस नहीं करती कि आपको ये वाला फ्रेमवर्क आना ही आना चाहिए, because company, अ, जैसे Product Based Companies क्या होती हैं, उनके पास जिस डायरेक्शन में वर्क आता है वो उस डायरेक्शन में आपको अलाइन कर देती हैं कि अच्छा ठीक है इस पे वर्क है, आप इस प्रोजेक्ट पे काम कर ले, कर लो, because language इतना बैरियर नहीं है यहाँ पे। एंड, uh, जो मेन चीज है वो वही है कि आपको कोई भी प्रॉब्लम दी जाती है तो with the right mindset you are picking that thing, कि आपका हमेशा ग्रोथ माइंडसेट रहे। आपको ये नहीं लाइक कि यार अभी तो दो दिन, अभी तो महीनों पहले मैंने ये सीखा था, अब मुझे ये सीखना पड़ रहा है। So you should have that mindset कि अच्छा now I got to learn some more stuff about this technology और मैं इसके बारे में अब और लर्न करूंगा। So always think about in terms of opportunities rather than difficulties. So I think, uh, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज है वो है माइंडसेट का डेवलप करना।
Right. So as a S D one companies क्या एक्सपेक्ट करती है स्टूडेंट से कि Employee से कि किस तरीके से उसको काम करना चाहिए, क्या एक्सपेक्टेशन होती है कंपनी की as an S D one?
As an SD1, uh, you should be able to design things कि जब भी आपको कोई भी फीचर दिया जा रहा है तो आप उसका इम्पैक्ट सोचो कि पूरा एंड टू एंड सोचो कि मैं ये बिल्ड कर रहा हूँ, ये ऐसे बिल्ड होगा या कैसे बिल्ड होगा, प्रॉपर एक डिजाइन कि these are the approaches which I can take and इसके ये कॉन्स हैं, इसका ये प्रॉज है, एंड डिपेंडिंग ऑन कि, uh, आपकी, uh, कस्टमर्स कौन होंगे, उनके पर्सपेक्टिव में उनके लिए कौन सी अप्रोच बेटर रहेगी जो आप ले रहे हो। After that, uh, you can build the things like coding and stuff.
Right. और बहुत सारे
But S D one पे, एस डी वन पे इतना डिजाइन ओरिएंटेड फोकस नहीं होता, बट डिजाइनिंग करना उसी टाइम से स्टार्ट कर जाते हैं because that is more important.
और बहुत सारे लोग हम्म, बोलिए।
Because जो भी हम, सॉरी,
हाँ बोलिए बोलिए।
जो भी हम सोल्यूशन बना रहे हैं that should be scalable.
Right. और बहुत सारे लोग एस डी वन पहले से होते हैं बड़ी बड़ी कंपनीज में, तो उनको भी एस डी टू बनना होता है, तो उनके बारे में आप क्या सजेस्ट करोगे उनको, क्योंकि आप भी microsoft में एस डी वन से एस डी टू पर प्रमोट हुए हो, तो आपको क्या लगता है क्या चीज़ें रिक्वायर्ड होती है और मैनेजर क्या एक्सपेक्ट करता है आपसे as an S D two?
So, uh, आप जब भी एक लेवल पे हो, ऑलवेज ट्राई टू थिंक कि नेक्स्ट लेवल से आपसे क्या डिमांड, डिमांडिंग है। नेक्स्ट, अगर आप नेक्स्ट लेवल पे होते तो उस प्रॉब्लम को या उस फीचर को आप कैसे बिल्ड करते, या कोई सीनियर पर्सन होता तो उस प्रॉब्लम को ऐसे सॉल्व करने के बजाय ऐसे सॉल्व करता, या with a more quality, with a more ownership, with a more responsibility उस प्रॉब्लम को अप्रोच करना। तो microsoft में एक बहुत अच्छी चीज है कि हमारे पास, अ, हमारे साथ रेगुलर मैनेजर्स का वन ऑन वन होते हैं, जिनमें वो फीडबैक देते हैं कि what are you doing good and what you have to improve. So that helped a lot कि आपको नेक्स्ट लेवल जब प्रमोशंस का टाइम आएगा तब तक आप ये चीजें बिल्ड कर लेते हो, then you get promoted.
Great. So आप अब हम जानते हैं वर्क कल्चर के बारे में, आपको कैसा लग रहा है microsoft के अंदर?
Microsoft I must say कि अपने एम्प्लॉयज को बिल्कुल फैमिली की तरह ट्रीट करती है and they very well know कि बिजनेस के साथ साथ प्लस अपने, आ, मतलब microsoft जो वर्क कल्चर है दोनों का कैसे एक हेल्दी कैसे, आ, मेंटेन करके चलना है बैलेंस को, एंड, uh, मतलब, uh, work life balance is pretty good here.
That is also great. So आप कुछ एडवाइस देना चाहोगे students को या एम्प्लॉयज को जो एस डी वन है अभी और एस डी टू बनना चाहते हैं?
So, uh, I think students के लिए अभी एडवाइस यही रहेगा कि, uh, अभी बहुत ज़्यादा टफ टाइम चल रहा है right now, so I think they should more focus on upscaling themselves कि अपना एक अच्छा माइंडसेट लेके, ग्रोथ माइंडसेट लेके दे थिंक अबाउट कि अभी हम अपस्केल करते हैं, and then when right opportunity opportunities come from them, then they should grab them. So daily अपना एक घंटा, मतलब कंसिस्टेंसी इज द की। ऐसे नहीं होगा कि आपको interview, interview से कॉल आएगी, आपको कॉल आएगी कि interview है तभी आप प्रिपेयर करोगे। You start preparing and then when that opportunity comes, then you can grab that. So I think, uh, this is the key. And, uh, जो, uh, SD1, SD2 बनना चाहते हैं उनके लिए यही एडवाइस है कि I think, uh, they should focus कि अगर इससे नेक्स्ट लेवल के लिए हमसे जो डिमांडिंग है अगर वो हम अभी से करने लग जाते हैं, and when you are doing SD2 things at SD1 level, then obviously manager will promote you.
That's nice. So thank you so much Gunjan to coming to my channel. Thank you so much.
Thank you so much, Tarun, for having, having me. It's a great pleasure.